लोकसभा चुनाओं में इस बार बिहार के नतीजों ने सभी को चौकाया बिहार की 40 लोकसभा सीटों में से 35 सीट जीतने के उमीद पाले बैठे राष्टे जनतांत्रिक गडवंधान यानि एंडिये को 30 सीटों पर ही संतोष करना पड़ा 20 से 25 सीट पर विजय समिकरन जोड कर बैठे आई एंडिया ये गडवंधन को 9 सीटों पर ही रुकना पड़ा बिहार के लोकसभा चुनाओं के नतीजों ने दोनों खेमे के जोड घटाओं पर न सिर्फ प्रभाव डाला बलकि हैरान करने वाले नतीजे भी दिये और सिर्फ तीन निर्दलिय कैंडिडेट्स ने पूरप से लेकर पश्चिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक बिहार का पूरा समिकरन बदल डाला शाहबाद, मगद और सीमानचल में NDA को भारी नुकसान हुआ जबकि बाकी बिहार ने विपक्ष को एक सीट के लिए तरसा दिया सबसे ददा असरदार कारकाट से लड़े भोचपूरी सूपरस्टार पवन सिंग निकले जिन्होंने आखरी चरण की आठ सीटों पर मारक असर डाला इन आठ सीटों में NDA के हाथ से 6 सीटे निकल कर बहां गडबंधन की जोली में चली गई RJD ने जो 4 सीटे जीती हैं उनमें 3 CPI को मिली है और कॉंग्रेस को 3 में से 1 सीट इसी इलाके में मिली है BJP के मना करने के बावजूत कारकाट में उपेंदर कुश्वाहा के खिलाफ पवन चुनाव लड़ने से इंकार नहीं कर पाए और इस इलाके में कुश्वाहा वोटर की नाराजगी भी RJD को और वामपंथी दलों को और कॉंग्रेस को ये सब धुनाते हुए वो दिखाई पड़े आरा में CPI के सुदाम प्रसाथ से हारे पूर्व केंदरी मंत्री और BJP नेता आरके सिंग पवन सिंग के खिलाब बोल रहे थे क्योंकि उन्हें फीडबैक था कि काराकार्ट में पवन के पीछे राजपूत वोटर्स की एक जुटता है और उपेंदर कुश्वाहा की हार के खत्रे के बावजूद वो दूसरे इलाके में कुश्वाहा वोट NDA से दूर हो रहा है तब तक उसे ये पूरा मामला भारी पड़ चुका था जानाबाद में कुश्वाहा वोट का साथ और भुमिहार वोटों का विभाजन आरजेडी के सुरेंदर प्रसाद यादव की जीत में एहम रहा पूर्णिया से पपू यादव को पहले लडने से रोकने और बाद में हराने की कोशिश में जेडियू के कैंडिडेट्स तक को वोट करवाने को आतुर दिखे लालू यादव के बेटे ते जस्वी यादव आपको याद होगा उन्होंने ये कहा था कि इंडिया को जिता ये या एंडिये को जिता दीजिए लेकिन ऐसे ही किसी को वोट मत दीजिए वो पपू यादव के संदर में ये बात कर रहे थे लेकिन उनका ये दाव उल्टा पड़ गया सेमांचल की चार सीटों में से ये एकलोती सीट बीजेपी जीत पाई अररिया में बीजेपी के अती पिछला कैंडिडेट प्रदीप सिंग ने आरजेडी के शेहनवाज आलम को कई सारे मतों से हरा दिया बीजेपी का वोट घटने के बाद भी आरजेडी ये सीट नहीं निकाल पाई पुर्णिया में आरजेडी नेताओं का कथित तोर पर ये कहना कि भले ही एंडिये जीत जाये लेकिन पप्पू को हराओ अररिया में बैक फायर कर गया वहां के यादवों ने इस बात को माना कि पुर्णिया में एक यादव को हराने के लिए जब तेजस्वी एंडिये को जिताने को तयार हैं तो वो बीजेपी को वोट क्यों नहीं कर सकते पपू यादव ने खुद कहा कि आरजेडी उनका साथ देती तो अररिया जीत जाती सिवान में आरजेडी के टिकट पर कई बार हार चुकी हेना शहाब ने इस बार निर्दली लड़ना तै किया हेना की रणनीती थी कि आरजेडी का सिंबल नहीं होगा तो उनके पति शहाबुद्दीन के साथ रहे सवन भी उने वोट दे देंगे लेकिन लालू अर्ते जस्वी ने हेना को वोक ओवर देने के बदले अवद बिहारी चौधरी को लड़ा कर उनका रास्ता रोक लिया तो जेडियू सिवान में एक लाक वोट से हार जाती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ आर्जेडी के लड़ने के कारण हेना की संभावितार से मुसल्मानों के बीच मेसेज गया कि शहाबुद्दीन ने लालू के लिए कितना कुछ किया लेकिन हेना को जिताने से उन्होंने रोक दिया हेना के सीट फसाने के लिए आर्जेडी को जिम्मदार माना गया आमतोर पर मुसल्मान वोट, RJD, कॉंग्रिस या VIP के कैंडिडेट्स को ही जाता है लेकिन शहाबुद्दीन को हीरो की तरह देखने वालों ने अपनी सीटों पर आकरामक वोटिंग नहीं की इसी नाराजगी की सबसे बड़ी वजए और सबसे बड़ा शिकार एक तरीके से कह लीजे लालू की बेटी रोहिनी आचारया हुई जो बीजेपी के राजीव परताप रूडी से हार गए और बहुत मामुली अंतर से हार गए यहां तीसरे और चौथे चरण पर रहे एक यादव और एक मुसल्मान निर्दली को अलग-अलग भी इतने वोट मिले जो रोहिनी की हार के अंतर से ज़्यादा थे लगबग 14,000 के आसपास के वोट से बुहारी थी पावन सिंग ने उपेंद्र कुश्वाहा को फसा कर कई सीटों पर एंडिये का खेल खराब किया वहीं लालू यादव और तेजस्वी यादव दोरा पप्पू यादव और हेना शहाब को जो अटकाने की कोशिश थी उसने कहीं मुसलिम तो कहीं यादमों को नाराज किया दोनों आरजेडी का कोर वोट बैंक है जिसमें हिना और पप्पू के कारण पैदा हुई बेरुखी कुछ सीटों पर एंडिये के फायदे में गई अगर पवन फैक्टर नहीं होता तो जहानाबाद के अलामा शहाजाबाद और मगद की जादातर सीटों पर एंडिये का दबदबा कायम रह सकता था वहीं पपू और हेना को दबाया नहीं गया होता तो शायद महागडबंधन की दो-चार सीटें और बढ़ जाती दोनों ही सूरत में बिहार का लोगसभा का चुनाव का नतीजा बदल जाता एक तरफ या दूसरी तरफ चाहे एंडिये के तरफ चाहे आई एंडिया ये गडबंधन के तरफ बदलता हुआ तो जरूर नजर आता वैसे देखा जाये तो महागडबंधन के जीते नौ सांसदों में सिर्फ दो कैंडिडेट एक लाग से उपर के मतों से जीते हैं तीन नेताओं का मारजिन पचास अजार से कम है दूसरी तरफ एंडिये के तीस सांसदों में ज्यादा तर एक लाग से उपर के अंतर से लोग पहुंचे हैं 50,000 से कम मारजिन वाले सिर्फ दो सांसद एंडिये के कैंप में हैं यानि वोटिंग का जो परसंटेज जीतार करा है वो भी बहुत कम रहा है जो अंतर रहा है वो भी बहुत कम रहा है लेकिन अगर आप देखिए तो बिहार के चुनाव परिनाम को इन तीन न पेज को लाइक करें